Welcome in RSK, Maths Monitor, Chapter 8, Exercise 8.6, 9 वीडियो सो सभाव उनता, Question No. 3, Find the Time, हमें Time Find Out करना है, Question में हमारे पास Principal, Rate and Simple Interest गिवन है, वोरों हमें Time Find Out करना है, जो भी हमें Find Out करना है, या Principal Rate Find Out करना हो, हमें Time Find Out करना हो, या Simple Interest, सभी के लिए हमारे पास Apply होता है, PRT, यानि Simple Interest का हमारे पास Formula हो रही Help से Question को हम Solve करते हैं, चाहे कोई भी Object हमारे पास Given हो, अब इसमें हमारे पास Two Parts है, दोनों पार्ट से में One Part हम Solve करेंगे, First Part लेते हैं, 720 Principle है, यानि जो पैसे बुरो लिए या दिए, किस Rate पर लिए, 18% और PA, that means per annum, एक साल में एक बार हम जो इंट्रेस्ट हो काउंट करते हैं, Principle is given है, 3,888, जो given है, उसी की help से हम आगे चलेंगे, Simple Interest given है, Simple इंट्रेस्ट है, PRT के फार्मूले से सोल करते हैं, और वो value हमारे पास Already given है, तो value को हमें पूट करेंगे, अब जहाँ पर principle given है, 720, rate given है, 18% पाय में 100 हो जाएगा, और time unknown है, और बाकी value, same to same हम right करेंगे, अब यहाँ से हम देख रहे हैं, उब्जरब करेंगे कि T की value में find out करने T को हम नहीं रखेंगे, बाकी को हम replace करेंगे, left से right की तरफ, 3088 रोल डी यहाँ पे है, यह number divide में है, तो multiply में जाएगा, और यह number इसके multiply में थे, तो number divide में as it is जले जाएगे, अब यहाँ से 0 से हम 0 कट करेंगे, 2 की table से कट कर लेते हैं पहले, 2, 1 जा और यहाँ से 9 जा और 4 और 4, 2 की table में यह 9 पे, फिर 2 की table से कर लेते हैं, 2, 9 जा और 2, 7 जा और यहाँ से 2, 2 जा और यह 2 की table में हमारे पास हो गया, 36 पे, remaining एक बार जो number remain है उसको write कर लेते हैं यहाँ से 972 और multiply 10 और निचे हमारे पास 36 multiply में 9 आप देखिए 9 table में cut होता है 9 वंजा 9, 7 नहीं जाएगा और 72 हो जाएगा that means 9 8 जा 72 108 और 36, दोनों किसकी table में आते हैं हमारे पास? 12 के में, यह 12 में 9 पे जाएगा और 12 में हमारे पास 3 पे तरीक table में यह 3 पे 10 और 3 remaining है तो 10 threes are 30 की बीच में multiply का sign है 30 years is the answer of this question same हमारा second part रहेगा बिल्कुल same as this, question number 4 देखे find the simple interest and amount principle given है, principle होता है जो पैसे हमने बोरो किये 450 रुपीज दिये या भी लिये किस rate पर आर्च रिनोर करते हैं 5% पर एन्वाम और कितने time के लिए लिया दिया गया है दिया गया है 36 month हमें निकालना interest यानि इस पे कितनी हमारी charging लगी पैसे उधार लेने की तो वो charging होती है उसको हम simple interest कहते हैं और amount जो पैसे हम वापस कर रहे हैं तो वो हमारी amount होती है अगर हमने लिया है तो वापस करने वाले amount होती है अगर दिया है तो वापस जो वो पैसे हम लेते हैं वो amount कहराती है अब question में सबसे important thing है कि हमारे पास rate per annual है यहनि time हम साल में एक बार count करते हैं इस पैसे को calculate करते हैं कितना ब्याज हुआ तो यह भी हमारे पास year के अंदर होना जाए month में है इसको हम year में convert करेंगे 36 month one year में 12 month होते हैं तो हमेशे हम 12 से ही year बनाने के लिए 12 से ही divide करेंगे 12 से 12,3 जा 36 यानि 3 years होगे हमारे पास 36 month में हमारे 3 year complete होते हैं अब हम simple interest निकाल लेंगे formula वह ही रहेगा PRT principle 450 rate 5% है तो by में 100 और time is 3 years calculate करेंगे 0 हम इसको cut नहीं करेंगे यहां पर हमारे पास 5 से cut हो जाएगा यहां भी 5 से cut हो सकता है by में 2 बचेगा तो 2 से नंबर कट नहीं होगे तो इसलिए हम इसको जहां 5 और 2 multiple में हो तभी हम 0 कट करें और अदर्वाइस को cut मत करें इसको add stage रखिए 545 और 5th रिजा 15 by में 10 इसको multiply कीजिए 15 five's are 75 और 15 four's are 60 और 67 बाय में 10 अब जो बाय में 10 उसको use कीजिए decimal put करने के लिए 10 अब हमने अगर पैसे दिये है तो वापस पिलेने है या लिए है तो वापस देने तो वो होती है हमारी amount amount क्या होगी principle जो पैसे लिए या दिये फिर प्लस उसमें charging लग दे जो simple interest है दोनों मिला कर हमारे पास बनती amount यहांनी 450 रुपीज वापस लेने थे या देने थे में कोज भी हो सकता है पैसे में तो प्वाइंट में तो आप डेसिमिल प्वाइंट पैसे यहांसे 5711 और यहांसे 572.5 रुपीज यहांनी 50 रुपीज इसमें 50 पैसे हमारी amount होगी according to this question आपकी च्वाइस होती हैं डेसिमल पुट करें डेसिमल के बाद 0 पुट करें यहांनी 50 पैसे हैं डेसिमल के बाद according to need आप 0 भी पुट कर सकते हो now next part principle 56,000 रुपीज रेट यहनी जो पुट्जी है वो हमारे पास 56,000 है किस रेट पे उसको उधार दिया गया लिया गया पर एनुवम और टाइम हमारे पास 21 बाए में 2 इयर्स अब यहां पे देखें यह भी पर एनुवल है और यह भी इयर्स that means हमें कोई चेज निकरना as it is रखेंगे हमें निकालना है simple interest यानी specific कितनी charging लगी PRT 56,000 principal 1 by 4 और ओल्रेड़ी यहां पर percentage इढ़ेंगे तो 100 भी आएगा और time 21 और बाए में 2 क्योंकि यहां ओल्रेड़ी नंबर है तिसलिए में multiply का sign शो करेंगे 20 से 20 कट करेंगे अब यहां पर 4 टू जा 8 और 8 7 जा 56 1 by 1 भी कट कर सकते थे साथ में भी कर सकते हो यानी 7 और only 10 क्योंकि 20 ओल्रेड़ी कट हो चुकि 10 माने पास बजीर है multiply में 21 जीरो एज़िटी जाएगी 71 जा 7 और 72 जा 14 यहनी 1470 रुपीज चार्जिंग हो गई हमारा simple interest अब पैसे वो लिये हैं तो वापस देंगे भी हम 56,000 बोरो किये गए थे या बोरो दिये ले गए थे और उसमें प्लस करेंगे जो पैसे चार्जिंग लगी उसके उपर तो चार्जिंग प्लस करेंगे यहनी simple interest प्लस हो गया 7, 4 और 7 और 57,470 रुपीज जो अमाउंट है वो वापस करने हो कि यह वापस लेनी हो now question number fifth रादी का invest करती है invested करती है कहाँ पर invest in पैसे लगाना कहीं पर 16,200 रुपीज in a scheme के अंदर what sum of money will see earned कितने पैसे कमाएगी in 3 years यहाँ पे यहनी जो investment है जो उसका principle है जो main राशी वो 16,200 रुपीज है time कितने time के लिए सुने इसके 3 years के लिए at the rate किस rate के उपर 12% rate है उसकी 12% पे what sum of money will see earned कितने पैसे वो कमाएगी यहनी कितने पैसे उसको extra मिलेंगे that means हमारा simple interest यहनी charging उसने कितने जो extra पैसे होंगे वो उसकी charging होती है simple interest PRT के formula से निकाल लेंगे principle कितनी पुंजी उसने लगाई कितने time के लिए लगाई और किस rate पर लगाई buy में percent है तो buy में hundred that means अगर 100 रुपीज that means होता अगर 100 रुपीज invest करते तो उसको 12 रुपीज मिलेंगे तो 12% पुजीरो में से पुजीरो कठ हो गए है मेरे पस बाकी को हम multiply करेंगे और इन सब को multiply करने के बाद हमारा result होगा 5,832 रुपीज ये charging हो गई उस पैसे के उपर अब उसने investment की थी तो उसको पैसे वापस भी मिलेंगे तो ये उसकी amount है यानि कितने पैसे उसको वापस मिलेंगे जितने उसने लगाए वो तो उसको वापस मिलेंगे मिलेंगे जो charging है एक्स्ट्र पैसे वो भी उसको साथ में add होके मिलेंगे that means उसका जो plus होगा मनी 2,3,10 और यहांसे 12 और यहांसे 22,032 रुपीज उसको वापस एक तरे से investment का जो benefit है उसको मिलेगा next question हमारे पास तरुन लेंट किराए पर देता है 4,000 रुपीज इस तूर इच यानि प्रते को रमेश को भी और दानिश को भी दोन्नों को उसने 4,4,000 रुपीज दिये किस rate पर दिये 12.5% per annual for यानि उसने रमेश को 31 by 2 years के लिए और दानिश को 5 years के लिए एक दिये respectively means होता है 1st का 1st और 2nd का 2nd year find the difference of interest received by 34 each of them दोन्नों का जो difference है हमारे interest का वो हमें find out करना सबसे पहले तो हम उनका interest निकालेंगे रमेश रमेश को मिले 4,000 रुपीज और दानिश को भी हमारे पास दोन्नों को 4,000-4,000 रुपीज दिये दोन्नों का rate सेम है 12.5% और इसका भी rate 12.5% time change है रमेश का time है 31 by 2 years यह per annual है इसको write ज़रूर करें कि हमें show करना होता है और दानिश का time है 5 years के तो दोन्नों का time अलग हो गया तो interest भी अलगाए गया यहां से simple interest निकालेंगे है हमरे में इसका PRT P principle rate और time अब buy में 2 है और 100 का हम 100 लगाएंगे सबसे पहले 2 से 2 0 से 2 0 कट करेंगे और 2 से कट करेंगे तो यहां पे 20 हो जाएगा अब यहां से 31 12.5 और multiply 20 दोनों की multiply कर लेते हैं पहले हम 0 2 5 0 10 2 2 4 5 और 2 1 0 2 decimal का one place है तो one place हम decimal बोट कर लेते हैं यानि 250 और 31 की multiply और करेंगे हम इन दोनों की multiply का result हमारे पास होगा 77 और 50 यहीं 7,750 डूपेज अब इसका जो दानिस है उसका भी simple interest निकाल लेते हम formula बहुत होगा PRT यहीं 4,000 12.5 परसेंट अटाएंगे बाई में 100 और 5 यह तो जिरो से 2 0 कट अब यहां से 0 और 4 तूजा 4 5 जा 20 और 12.5 रिमेनिंग है अब 2 0 हम multiply में 2 5s are 10, 2 2s are 4 and 5 और 2 1s are 2 decimal का one place है तो one place करेंगे यही 2500 रूपेज है अब दोनों का जो simple interest है उसका हमने निकालना है 7,750 रूपेज और 2,500 रूपेज 0, 5, 2 and 5 जो दोनों के simple interest card difference of 5,250 रूपेज 118 जोपेजय में पूइक है